हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, अपने किया था स्टार्ट चैप्टर नंबर 4 फिजिक्स का ELECTRIC CAPACITANCE, ठीक है। तो अपने कुछ टॉपिक इसके discuss कर लिए थे, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन वगैरह। आज जो अपने टॉपिक रहेंगे, पहला टॉपिक है आपका DIELECTRIC SUBSTANCES AND POLARIZATION, ठीक है। ये भी एक थियोरेटिकल टॉपिक है। और दूसरा है POLARIZATION VECTOR, इसी टॉपिक POLARIZATION में ही आ जाता है। तो वैसे तो ये जो टॉपिक है ये आपका केमिस्ट्री का टॉपिक है, लेकिन फिजिक्स में ये दिया हुआ है तो तब अपने इसको फिजिक्स में भी पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आपको इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूँ कि आपके केमिस्ट्री में आपके ये चीज़ें आती हैं, ठीक है। और केमिस्ट्री में थोड़ा सा इनको अलग तरीके से एक्सप्लेन किया होता है, तो आप ऐसे मत समझना कि सर केमिस्ट्री में तो ये दिया हुआ और फिजिक्स में ये दिया हुआ है, क्योंकि मेरे साथ ऑलरेडी हो चुका है प्रीवियस ईयर बच्चों ने काफ़ी सर केमिस्ट्री में तो ऐसे दिया हुआ है हमारे, तो वहाँ पे हो सकता है उनकी वर्डिंग अलग हो, समझाने का तरीका अलग हो, लेकिन यहाँ पे अपने फिजिक्स के हिसाब से चलना है। तो जैसा आपको दिया हुआ है वैसे आपको पढ़ना है। तो वैसे तो क्या है कि ये जो टॉपिक है ना आपका, इसमें क्वेश्चन आने के चांस तो बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी चलो कंपटीशन वगैरह के लिए, कंपटीशन वगैरह में क्वेश्चन यहाँ से आने के चांस होते हैं, तो तभी अपने इस टॉपिक को करेंगे। और जो POLARIZATION VECTOR है ना, वहाँ से क्वेश्चन आने के चांस है बोर्ड में। यहाँ जो स्टार्टिंग में DIELECTRIC SUBSTANCE है, इसके टाइप वगैरह हैं, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते हैं, ठीक है। तो इसको आपको वैसे ही नॉलेज के लिए पढ़ना है। तो पहले देखो DIELECTRIC SUBSTANCE क्या चीज होती है। DIELECTRIC SUBSTANCE कि the materials that do not flow electric current. वैसे अपने पढ़ा था कि जो आपके इंसुलेटर होते हैं, इंसुलेटर अपने पढ़ा था ना, कंडक्टर और इंसुलेटर प्रीवियस वीडियो में। तो जो इंसुलेटर होते हैं, इंसुलेटर को ही अपने क्या बोल देते हैं, डाईइलेक्ट्रिक मटेरियल बोल देते हैं, DIELECTRIC SUBSTANCE या डाईइलेक्ट्रिक मटेरियल। तो देखो इस जो आज मैं आपको करवाऊंगा इसमें कई जगह मैंने मटेरियल लिख दिया, कई जगह सब्सटेंस, तो वो एक ही बात है बच्चों, उसमें कंफ्यूज मत होना कि सर आपने मटेरियल और सब्सटेंस ऐसे कैसे लिख दिया। तो मटेरियल और सब्सटेंस का मीनिंग एक ही है, ठीक है। तो कौन से मटेरियल होते हैं जो इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो नहीं होने देते, but when placed in external electric field shows electric effect are called DIELECTRIC SUBSTANCE. यानी जब उनको अपने क्या कर देते हैं, किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस कर देते हैं, मतलब बाहर से आपने इलेक्ट्रिक फील्ड ई वेक्टर लगा रखा है, तो इस ई वेक्टर में जब आप उन्हें प्लेस कर देते हो तो इसको अपने क्या बोल देते हैं, DIELECTRIC SUBSTANCE. तो ई वेक्टर यानी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में जब अपने इसे रखेंगे तो ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करते हैं। अब इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है ये आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वास्तव में क्या चीज है, अभी इस लाइन का मतलब क्या हुआ कि जब अपने इसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा तो ये इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करते हैं। तो वो अपने आप आगे पढ़ते हैं, पहले इसके एग्जाम्पल पढ़ लो कि एबोनाइट, वैक्स, पेपर, ऑयल, ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं, जो डाईइलेक्ट्रिक मटेरियल है उनके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो अब इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है वो देखो आप कि when these materials are placed in external electric field Then atoms and molecules of material are slightly rearranged so the internal electric field of materials will changed. अब होता क्या है ये देखो कि जब अपने DIELECTRIC SUBSTANCES जो होते हैं उनको किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस कर देते हैं तो इनके जो एटम हैं और जो मॉलिक्यूल्स हैं और साथ में आपको पता है मॉलिक्यूल में एटम होते हैं और एटम्स के अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन और न, जो इसमें एक आपने पढ़ा है इसमें होता है न्यूक्लियस, ठीक है। न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है। तो जब आपने इसको ई वेक्टर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस कर दिया तो अब आपको पता है कि जो मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूल्स के अंदर एटम है, एटम के अंदर क्या है, इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस है। तो इन इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस पे नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज होता है, तो इन पर क्या लगता है, इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है क्यूई। क्या लगता है, इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है क्यूई। तो अब इन पर फोर्स लगने की वजह से क्या होता है कि ये थोड़े बहुत इनमें हलचल होती है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन में और न्यूक्लियस में थोड़ी बहुत हलचल होती है अंदर, यानी कि इलेक्ट्रॉन अपनी जो पोजीशन है उसको रीअरेंज कर लेते हैं। मतलब ऐसे समझ सकते हो भी पहले वो यहाँ पे बैठा था, फिर थोड़ा सा दूर हो जाएगा या और अपनी थोड़ी सी जगह से हिलडुल हो जाएगी, ठीक है ना। तो वही चीज है कि जब अपने इन मटेरियल्स पर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो इनमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं और जो न्यूक्लियस होता है, मतलब चार्ज्ड जो मटेरियल होता है जो इसमें, उन, उसमें क्या होता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है, अपनी जगह से हिलडुल करता है वो, तो उसके कारण जो इनका एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, अब अगर चार्ज प्रेजेंट है तो चार्ज प्रेजेंट है तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा या नहीं होगा, पॉजिटिव चार्ज भी है नेगेटिव भी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर होगा, मटेरियल का इलेक्ट्रिक फील्ड खुद का होगा, तो वो खुद का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो तभी अपने जो डाइइलेक्ट्रिक जो मटेरियल्स होते हैं इसमें क्या होता है कि ऊपर लिखी है लाइन कि जब अपने इनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो ये इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करते हैं, तो वो इफेक्ट यही होता है। भाई आप कह, एक लाइन में अगर कहना चाहो तो ये कह सकते हो कि जो इनका इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, एक तो आप बाहर से लगा रहे हो इलेक्ट्रिक फील्ड जिसको एक्सटर्नल बोला, एक अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है किसके कारण, इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के कारण, वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। या आप अगर सीधी भाषा में कहो तो अंदर थोड़ी बहुत हिलडुल हो जाती है, एटम वगैरह हिल जाते हैं, इधर उधर हो जाते हैं, थोड़ा बहुत हिलते हैं, ज़्यादा नहीं भी, ऐसे नहीं पोजीशन इस जगह ही चेंज कर दी, थोड़ा सा हिलते हैं तो उसके कारण चेंज हो जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो तभी अपने क्या कह देते हैं कि ये वाले जो मटेरियल्स है डाइइलेक्ट्रिक, वो क्या करते हैं कि इसमें जब भी आप एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हो तो ये इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करते हैं। अब नेक्स्ट क्या है कि there are two types of dielectric substance. Dielectric substance होते हैं वो कितने हैं, दो टाइप के होते हैं। पहले नंबर पर है पोलर डाइइलेक्ट्रिक। तो पोलर डाइइलेक्ट्रिक क्या होते हैं कि the materials in which the centre of negative charge distribution do not coincide with the centre of positive charge distribution are called polar dielectrics.
अब आपकी जो लैंग्वेज, सॉरी जो डेफिनेशन आपकी बुक में जो दी हुई है वो क्या है, वो थोड़ी सी डिफरेंट है, मतलब जो वास्तव में इसकी डेफिनेशन होनी चाहिए थी ना उससे थोड़ी सी डिफरेंट है ये वाली, ठीक है। तो आपको तो देखो बुक के हिसाब से थोड़ा चलना पड़ेगा, लेकिन जो रियल डेफिनेशन है ना इसकी वो यहाँ नीचे नेक्स्ट लाइन में लिखी हुई है, ठीक है, यानी जो याद करनी आसान रहती है। तो अब मैं मैंने तो दोनों डेफिनेशन लिखी है, अब आपको जो याद हो वो लिख लेना। तो इस डेफिनेशन का मतलब समझो भी, मतलब क्या है इसका, जो ऊपर अपने डेफिनेशन लिखी हुई है कि the materials in which the centre of negative charge, यानी कि वो वाले मटेरियल जिसमें नेगेटिव चार्ज का सेंटर और पॉजिटिव चार्ज का centre do not coincide, coincide नहीं करते मतलब एक लाइन पर प्रेजेंट नहीं होते। मान लो भी नेगेटिव चार्ज भी यहीं पे और पॉजिटिव चार्ज भी आपका यहीं पे है, ऐसा इनमें नहीं होता। अब अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल लूं तो सबसे बढ़िया एग्जांपल जो इनका आता है वो H2O का आता है। अब आप H2O के एग्जांपल से इसको समझोगे तो H2O आपको मैं बुक से दिखाता हूं कि H2O की जो स्ट्रक्चर है उसको किस तरह से अपने डिफाइन करते हैं ये वाले जो मटेरियल के बेस पे। तो देखो ये वाले यहाँ पे क्या है, H2O molecule है, उसकी स्ट्रक्चर यहाँ पे शो की हुई है। तो इसमें क्या होता है कि ये वाले तो H पॉजिटिव आयंस होते हैं, H पॉजिटिव, ये H पॉजिटिव, ठीक है, H और H हो गई यहाँ पे, और ये वाला क्या हो गया, O माइनस टू हो गया। तो अब क्या होगा देखो, एक O माइनस टू, देखो अब इसमें क्या होगा कि एक O माइनस वन और H H पॉजिटिव, ये वाली लाइन आ जा रही है दोनों चार्जेस को मिलाने वाली, और एक नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज को मिलाने वाली ये वाली लाइन जा रही है। तो अगर इसमें मैं कहूं कि H, H और O तीनों के जो सेंटर हैं, O का सेंटर तो ये रहा, H का सेंटर ये रहा और H का सेंटर ये रहा, ठीक है। तो ये तीनों बताओ एक लाइन में है या नहीं है? नहीं है। अगर तीनों एक लाइन में होते, मान लो यहाँ पे यहीं पे H होता, यहाँ O आ जाता, यहाँ दूसरा H आ जाता, तो इनको कह देते अपने ये वाला जो इन तीनों के सेंटर हैं वो क्या है, कंसाइड है। इसका मतलब कंसाइड होता है, ठीक है। अगर एक लाइन में ना हो तो उनको क्या बोलेंगे, जिनके सेंटर क्या होते हैं, कंसाइड नहीं होते। तो अब आप देखो यहाँ पे HCl मॉलिक्यूल दिया हुआ है, तो इसमें तो कहोगे कि सर यहाँ तो सेंटर कंसाइड है, ठीक है भाई, यहाँ पे क्या है देखो Cl है और H है, एक लाइन में है, तो ये तो पंगा पड़ गया। तो नॉन मॉलिक्यूल है, जो नॉन पोलर सॉरी पोलर आपके डाइइलेक्ट्रिक हैं तो उसकी डेफिनेशन तो गलत होगी। लेकिन यहाँ पे पूरी डेफिनेशन में क्या है, एक चीज और ऐड होती है जिससे आप पोलर जो डाइइलेक्ट्रिक है उनको डिफाइन करते हो। ये वाला तो है ही कि कॉन्साइड नहीं करते, लेकिन कुछ मटेरियल्स में अगर मान लो एक लाइन पे आते भी हैं सेंटर, तो उनके लिए एक प्रॉपर्टी और है जो डिफरेंट होती है। वो देखो आपके पास क्या है कि in these materials each molecule has their net dipole moment, so each molecule behaves like an electric dipole. भाई इसमें क्या होता है कि अगर मैं HCl की बात करूं, H पॉजिटिव और Cl नेगेटिव आयन होते हैं और H पॉजिटिव और Cl नेगेटिव आयन एक दूसरे से कुछ डिस्टेंस पे रहते हैं। तो अब आप देखो भी एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, दोनों भी एक पे प्लस वन और एक पे माइनस वन है और कुछ डिस्टेंस पे पड़े हुए हैं। तो अब इन दोनों का, ये दोनों मिलके क्या बना देंगे, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल बना देंगे। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल, अगर ये इलेक्ट्रिक डाइपोल का फॉर्मेशन करते हैं तो क्या होगा, इनका खुद का डाइपोल मोमेंट भी होगा। तो दूसरी चीज यहाँ पे ये आती है पोलर डाइलेक्ट्रिक्स में कि इनका जो इनमें कोई भी अगर मॉलिक्यूल ले लो आप, अगर HCl ले रहे हो तो HCl का एक मॉलिक्यूल खुद क्या होगा, एक डाइपोल होगा। तो दो कंडीशंस आपके पास आती हैं, एक तो ये कि जो आपके पोलर डाइलेक्ट्रिक्स हैं वो क्या होते हैं, उसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके सेंटर कोइंसाइड नहीं होते, जो एटम्स हैं या आयंस हैं उनके जो सेंटर्स हैं वो कोइंसाइड नहीं होते। लेकिन अगर कोइंसाइड हैं तो दूसरी प्रॉपर्टी ये होगी कि जो आपका मटेरियल है या सब्सटेंस है उसमें जो आयंस हैं वो एक डाइपोल का फॉर्मेशन करते हैं, मतलब जो आपका मॉलिक्यूल होगा पूरा वो एक डाइपोल की तरह बिहेव करेगा, खुद एक इलेक्ट्रिक डाइपोल होगा। तो ये दोनों में से अगर कोई भी कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होती है तो वो आपका पोलर डाइइलेक्ट्रिक है। पहली हो सकती है, दो दूसरी हो सकती है, दोनों हो सकती है, कोई मर्जी, ऐसे करके कोई मर्जी हो सकती है, ठीक है। तो अब आपको मुझे उम्मीद है समझ आ गया होगा कि पोलर डाइइलेक्ट्रिक क्या होता है। अब दोबारा आपको देखो, अगर बुक से दिखाऊं तो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ इस HCl मॉलिक्यूल की, तो Cl नेगेटिव आयन ये रहा और पॉजिटिव आयन ये रहा, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है। तो अब आप बताओ कि जो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है वो क्या होती है, फर्स्ट चैप्टर में आपने पढ़ चुके हो। अगर पॉजिटिव है और नेगेटिव है तो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होती है, नेगेटिव टू पॉजिटिव होती है। मैंने आपको बताया भी था, अगर नहीं पता तो उस चैप्टर के नोट्स देखना जहाँ डाइपोल मोमेंट लिखवाया है। डाइपोल मोमेंट की डेफिनेशन के बाद एक लाइन मैंने आपको लिखवाई थी कि जो डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंट होती है वो negative charge to positive charge की तरफ होती है। तो वही चीज यहाँ पे कि नेगेटिव टू पॉजिटिव की तरफ जो इसका डाइपोल मोमेंट है वो ऐसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कैसे होगा, तो यहाँ पे तो सीधा डाइपोल तो कोई बन ही नहीं रहा, तो सीधा डाइपोल बन ही नहीं रहा क्योंकि देखो यहाँ पे प्लस वन चार्ज मान लो आप, यहाँ एच पर प्लस वन मान लो, प्लस वन प्लस वन पड़े हैं, लेकिन यहाँ पे माइनस टू है, तो इस माइनस टू को अपने ऐसे मान सकते हैं भी माइनस वन और माइनस वन दो चार्ज पड़े हुए हैं माइनस वन माइनस वन के, ठीक है। तो अब एक डाइपोल का फॉर्मेशन तो ये वाला कर लेता है और एक डाइपोल का फॉर्मेशन ये वाला कर लेता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे दो डाइपोल होते हैं, क्या होंगे, दो डाइपोल बनेंगे। तो देखो डाइपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन है वो नेगेटिव टू पॉजिटिव, तो एक डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये, एक की डायरेक्शन ये, और इन दोनों वेक्टर क्वांटिटी है तो दोनों का जो रिजल्टेंट यहाँ बीच में आएगा। ऐसी होता है कि अगर मान लो एक वेक्टर आपको ये दिया हुआ है, एक इधर दिया हुआ है, तो इनका जो रिजल्टेंट होगा यहाँ कहीं बीच में होगा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि जो इनका नेट डाइपोल मोमेंट होगा वो यहाँ कहीं बीच में होगा, मतलब एक जो मॉलिक्यूल है उसका खुद का नेट डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ होता है, जरूर होगा, ठीक है। तो अब आपको ये चीज समझ आ गई। अगर नहीं भी समझ आई तो एक एग्जांपल मैंने आपको करवाया था जो चैप्टर नंबर फर्स्ट था, उसमें बुक का क्वेश्चन ही है कि एक ट्राइंगल के सिरों पर जैसे ये मान लो ऐसे चार्ज पड़े हुए हैं, plus Q minus Q minus Q, तो यहाँ पे दो साइड, दो इस पे जो आपके वर्टिसेस है यहाँ पे पड़े हुए हैं, और एक प्लस टू क्यू चार्ज ऊपर वाले पर पड़ा हुआ है। तो अब आपको इसका क्या करना था, शायद इलेक्ट्रिक फील्ड या डाइपोल मोमेंट ऐसे कुछ निकालना था। तो अब अपने इस प्लस टू क्यू जो यहाँ पे एक चार्ज पड़ा हुआ है इसको ऐसे मान सकते हैं भी ये प्लस क्यू और प्लस क्यू दो चार्ज यहाँ पे पड़े हुए हैं, प्लस टू क्यू के एक चार्ज को अपने दो में डिवाइड कर लेते हैं तो यहाँ पे दो डाइपोल बन जाते हैं। ऐसा क्वेश्चन मैंने फर्स्ट चैप्टर में करवाया हुआ आपको। भी अपने ऐसे मान सकते हैं कि जब आपका इकट्ठा चार्ज दिया हुआ हो तो उसको अलग-अलग चार्जों के टुकड़ों से मिलकर बना हुआ मान सकते हैं, ठीक है। तो वो आपको डाइपोल ये समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट देखो चीज, एक चीज आपको दिमाग में ये होनी चाहिए भी जो पोलर डाइइलेक्ट्रिक है उनका क्या होता है, जो नेट डाई, जो डाइपोल मोमेंट होता है उसकी वैल्यू होती है हर एक मॉलिक्यूल की। लेकिन यहाँ पे एक चीज और है कि in the absence of external electric field all the molecules in substance are randomly oriented, so net dipole moment of whole material is zero. मतलब कि जब आपने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लगा रखा है उस पोजीशन में क्या होता है कि जो आपका सारा मटेरियल है, मान लो आपने एच सी एल काफी सारा मटेरियल लिया हुआ है तो उसमें ऐसे तो है नहीं भी एक, एक उसमें मॉलिक्यूल होगा, उसमें तो बहुत सारे एच सी एल के मॉलिक्यूल होंगे, तो उन सारे मॉलिक्यूल का खुद का डाइपोल मोमेंट तो होता है, लेकिन अगर पूरे मटेरियल की बात करें तो उसका डाइपोल मोमेंट क्या होता है, जीरो होता है। अब क्यों होता है वो देखो, वो यहाँ पे नीचे मैंने बताया हुआ है भाई। जब ये क्या होता है कि जब इस पे कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड आपने नहीं लगा रखा, ई कुछ भी नहीं लगा रखा, सीधा मटेरियल ले रखा है, तो इसमें जो अंदर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, ऐसे क्या होता है रैंडमली ओरिएंटेड का मतलब रैंडमली पड़े रहते हैं, किसी का मुंह किधर होता है, किसी का मुंह किधर होता है, किसी का किधर। तो अब इसका डाइपोल मोमेंट देखो तो नेगेटिव टू पॉजिटिव इधर होगा, इस मॉलिक्यूल का देखो तो इसका इधर होगा, इसका देखो तो इसका ऊपर की तरफ होगा, इसका देखो तो इसका नीचे की तरफ होगा। ऐसे करके हर एक मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन है वो क्या आएगी, डिफरेंट डिफरेंट ऐसे रैंडम आएगी। तो अपने ये मानते हैं, वास्तव में तो देखो होता या नहीं होता वो पता नहीं, लेकिन ऐसा मानते हैं कि जो इनका नेट डाइपोल मोमेंट है वो क्या होता है, जीरो होता है। तो ए, एक चीज यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना कि एक मॉलिक्यूल का पोलर डाइइलेक्ट्रिक में एक मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट तो होता है, ठीक है ना, वो एक खुद इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है। लेकिन अगर पूरे मटेरियल की बात करें तो सारे जो उसमें मॉलिक्यूल्स हैं उन सब के डाइपोल मोमेंट का सम क्या होता है, जीरो होता है। मतलब सारों का डाइपोल मोमेंट मिला के अपने पास क्या आ जाता है, जीरो। तो अगर पूरे मटेरियल की बात करें तो पूरे मटेरियल का डाइपोल मोमेंट आपके पास जीरो आ जाता है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया हुआ है, एक एक पॉइंट करके इसको समझते चलो। वैसे तो एक चीज बच्चों इसमें ये है कि आपका ये वाला जो आज का टॉपिक है ना, ये बुक में सेम ही दिया हुआ है, ऐसे का ऐसे, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है मेरी लैंग्वेज में, क्योंकि बुक में भी इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। लेकिन बच्चों की मेंटलिटी होती है कि नोट्स से ही पढ़ना है। वैसे तो मैं ये बुक से भी करवा सकता था और प्रीवियस ईयर मैंने ऐसे ही किया था, बच्चों को बुक से पढ़ने के लिए दिया था, नोट्स नहीं बनवाए थे इसके। लेकिन यहाँ पे कई बच्चों की मेंटलिटी ये होती है नोट्स में जो चीज़ लिखी है वो आसान होगी, तो उसको आसान लगती भी है, चाहे मैं बुक का सेम ही छाप दूं, लेकिन आपको नोट से पढ़ना आसान लगेगा। ये बच्चों का साइकोलॉजिकली दिमाग में, दिमाग में सेट ही ऐसा होता है ये, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे इंड्यूस्ड, हाँ सॉरी इंड्यूस्ड क्या, इसमें आ गया नेक्स्ट एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की क्या पॉइंट है कि when we place these materials in external electric field, जब अपने इन मटेरियल्स को क्या करते हैं, किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं, यानी ई वेक्टर इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, then there will work a torque on each molecule. तो हर एक मॉलिक्यूल पे क्या करेगा, टॉर्क वर्क करेगा, which takes each molecule align with electric field as shown in figure. अब देखो आपको पता है कि जब भी किसी डाइपोल को अपने क्या करते हैं, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं, आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है, फर्स्ट चैप्टर का बिल्कुल लास्ट टॉपिक कि मान लो ये एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, यहाँ माइनस क्यू चार्ज पड़ा और यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज पड़ा है, तो यहाँ इसको मिलाया तो अपने इसको क्या किया था, एक इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया था। तो अपने कहा था कि जो प्लस क्यू चार्ज है उस पर तो क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगता है और माइनस क्यू चार्ज पे इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है। तो ये वाला फोर्स इसे नीचे लेके आएगा और ये वाला इसको ऊपर लेके जाएगा, मतलब जो आपका डाइपोल है वो रोटेट होगा, रोटेट होने के कारण इस पे क्या वर्क करेगा, टॉर्क वर्क करेगा। क्या वर्क करेगा, टॉर्क वर्क करेगा इस पे। तो अब इसमें भी यही चीज होती है कि अब इसमें हर एक मॉलिक्यूल आपको पता है एक डाइपोल की तरह वर्क करता है। तो जब डाइपोल की तरह वर्क करता है तो जब आपने इसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया ऐसे, मान लो यहाँ पे एक पॉजिटिव प्लेट रख दी और यहाँ पे एक आपने नेगेटिव प्लेट रख दी, तो जो डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की वो ऐसे हो जाएगी। तो ऐसे होगी। तो अब हर एक डाइपोल पे क्या होगा, जो आपका टॉर्क वर्क करेगा, टॉर्क वर्क करेगा पी ई साइन थीटा या पी क्रॉस ई। तो अब टॉर्क के कारण क्या होते हैं, ये जो सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं या डाइपोल्स होते हैं, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के अलाइन क्या हो जाते हैं, अरेंज हो जाते हैं। अरेंज कैसे होते हैं कि जो इनका नेगेटिव पार्ट है वो पॉजिटिव वाली साइड रहता है और जो पॉजिटिव पार्ट है वो नेगेटिव वाली साइड, क्योंकि अट्रैक्शन के कारण। तो हर एक डाइपोल क्या हो जाता है या हर एक मॉलिक्यूल ऐसे अरेंज हो जाता है बिल्कुल एक लाइन में। तो अब देखो अगर मैं इसका नेट इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट निकालूं तो क्या आएगा, इसका इधर आएगा।
इसका भी इधर आएगा, इसका भी इधर आएगा, ठीक है। तो हर एक जो आपके पास मॉलिक्यूल है उसका डाइपोल मोमेंट एक ही डायरेक्शन में हो जाता है। तो अब इसका जो नेट डाइपोल होता है, पूरे मटेरियल का जो डाइपोल होता है वो जीरो के इक्वल नहीं रहता। लेकिन यहाँ पूरे मटेरियल का जीरो था, हर एक मॉलिक्यूल का तो था ही, लेकिन पूरे मटेरियल का जीरो था, लेकिन यहाँ पे पूरे मटेरियल का जीरो नहीं रहता। तो अब इसमें क्या आ जाता है, इसका डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ बन जाता है। उस डाइपोल मोमेंट को अपने बोल देते हैं इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट, ठीक है। तो वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है कि so after applying external electric field the net dipole moment of the material is induced, यानी कि जो पूरे मटेरियल का डाइपोल मोमेंट हो जाता है वो इंड्यूस हो जाता है। तो इसको अपने क्या बोल देते हैं, इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट बोल देते हैं, ठीक है। तो एक्सटर्नल फील्ड लगाने से पहले जो डाइपोल मोमेंट था वो डाइपोल मोमेंट तो क्या होता है, जीरो होता है, लेकिन एक्सटर्नल फील्ड लगाने के बाद जो डाइपोल मोमेंट है वो कुछ ना कुछ उसका आ जाता है, क्योंकि सारे मॉलिक्यूल्स एक लाइन के अलोंग अलाइन हो जाते हैं, ठीक है। तो अब आपको समझ आ गया होगा। तो यहां तक था अपना पोलर डाई इलेक्ट्रिक्स। अब नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है नॉन पोलर डाई इलेक्ट्रिक्स। तो जब पोलर समझ में आ गया आपको तो नॉन पोलर उसका बिल्कुल अपोजिट होगा, तो अपोजिट होगा तो इसको समझना आसान रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो the materials in which centre of negative charges coincides with the centre of distribution of positive charges are called non polar dielectric. अब इसमें क्या होता है, इसमें ये चीज कह दी कि जो पॉजिटिव चार्ज का सेंटर है और जो नेगेटिव चार्ज का सेंटर है ये कंसाइड होते हैं, मतलब एक ही लाइन पर लाई करते हैं ये वाले, ठीक है। अब सबसे जो फेमस एग्जांपल आता है इसमें वो CO2 का आता है। जैसे यहाँ पे दिखाया हुआ है CO2 molecule आपको, तो CO2 में क्या होता है कि ये देखो इसमें तीनों चार्ज है यहाँ पे, सॉरी तीनों जो, एक C है, दो O है, ठीक है। इन तीनों का सेंटर क्या है, ये देखो एक ही लाइन में आ रहा है। बिल्कुल इस तरह H2 दिखाया हुआ है तो H2 में भी क्या आ रहा है, एक ही लाइन के अलोंग इनका क्या आ रहा है, जो डाइपोल, सॉरी एक ही लाइन के अलोंग इनके दोनों के सेंटर आ रहे हैं जो आपके पास H के एटम्स है, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से ऐसे। तो इसमें क्या होगा, लीनियर मॉलिक्यूल्स होंगे, ये कह सकते हो आप। उसमें लीनियर नहीं होंगे, उसमें टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं जिसमें एंगल आ जाता है, जैसे CCl4 की बात करते हो आप, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, CCl4 में कार्बन टेट्राक्लोराइड जो होता है उसमें भी डाइपोल मोमेंट आता है उसका कुछ ना कुछ। उसमें आप कह देते हो भाई यहाँ सेंटर में तो C रहता है, एक Cl ऊपर होता है, एक Cl ऐसे होता है कुछ एंगल पर है। अब एंगल उंगल तो मुझे ध्यान नहीं है कितने होते हैं, तो ऐसे करके आ जाता है, ठीक है। तो इसका क्या होगा, डाइपोल मोमेंट होगा एक, एक मॉलिक्यूल का, तो अपने कहेंगे कि ये किस में आ जाएगा, CCl4।
इसमें आ जाएगा जो आपके पोलर डाइलेक्ट्रिक्स हैं। तो अब जो नॉन पोलर है उसमें सबसे जो फेमस एग्जांपल है वो CO2 का है, तो इसको आपको याद रखना है। तो आपको समझ आ गया ये एक ही लाइन के अलोंग होते हैं, H2 हो गया, CO2, NO2, ये सारे एग्जाम्पल हो गए। अब इसमें जो दूसरी चीज आती है वो प्रीवियस के अपोजिट होगी। अब प्रीवियस जो पोलर डाइलेक्ट्रिक आपने पढ़ा था उसमें तो ये पढ़ा था कि जो इसका हर एक मॉलिक्यूल होता है जो पोलर डाइलेक्ट्रिक का, उसका खुद का डाइपोल मोमेंट होता है, लेकिन इसमें क्या होगा, नहीं होगा। In these materials net dipole moment of each molecule is zero. हर एक मॉलिक्यूल का जो डाइपोल मोमेंट है जीरो होता है। So dipole moment of all the substance is zero, यानी सारे सब्सटेंस का भी क्या होता है, जीरो होता है। अब आपको देखो, चाहे तो पोलर है, ठीक है, चाहे तो पोलर है और चाहे आपके पास नॉन पोलर है, पोलर और नॉन पोलर। इसमें जो मॉलिक्यूल की बात करता हूं, अगर मैं अगर मैं मॉलिक्यूल की बात करता हूं तो इसमें डाइपोल मोमेंट होता है, लेकिन इसमें जो मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट है वो जीरो होता है। इसमें जो पूरे मटेरियल की बात करूं, अगर मैं यहाँ पे पोलर में पूरे मटेरियल का डाइपोल मोमेंट जीरो होता है और जो नॉन पोलर है उसमें भी क्या होता है, जीरो होता है। मतलब एक चीज सेम होती है कि पूरे मटेरियल का डाइपोल मोमेंट चाहे आपका पोलर है चाहे नॉन पोलर है, in the absence of external electric field क्या होता है, जीरो होता है। लेकिन मॉलिक्यूल का पोलर का जीरो नहीं होता, लेकिन नॉन पोलर का क्या होता है, जीरो होता है। ये इसमें क्या आ गया, फर्क आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है कि when these materials are placed in external electric field then there will induce dipole moment of each molecule and all material. तो अब इसमें भी वही चीज होती है सेम ही पोलर वाली। इसमें क्या होगा कि जब आप इसको एक्सटर्नल फील्ड में रख दोगे तो आपको पता है कि जो पोलर नॉन पोलर डाइलेक्ट्रिक है, पॉजिटिव नेगेटिव तो इसमें भी होते हैं, तो इन पर क्या होगा, जब आप इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दोगे तो पॉजिटिव और नेगेटिव पर क्यू ई बल काम करेगा, पॉजिटिव पर तो क्यू ई और नेगेटिव पर माइनस क्यू ई काम करेगा। तो ये क्या कर देता है, इनके जो सेंटर होते हैं उनमें थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस बढ़ा देता है, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को थोड़ा सा दूर कर देता है, बीच में गैप ला देता है ये वाला, ठीक है। तो अब इससे क्या होगा, इसमें नेट डाइपोल मोमेंट आ जाएगा। अब अगर देखो, अगर मैं CO2 की बात करता हूं यहां पे, तो यहाँ एक्चुअल में क्या होता है कि देखो ये आ, C जो होता है यहाँ पे पॉजिटिव की तरह बिहेव करता है, ये नेगेटिव और ये भी नेगेटिव। तो अब पॉजिटिव और नेगेटिव की बात करूं तो एक डाइपोल तो इसमें ये वाला बन गया मान लो, वैसे तो डाइपोल नहीं होते, चलो अगर डाइपोल मानते भी अपने चार्ज के बेसिस पर मान लेते हैं, तो एक डाइपोल ये हो गया, तो नेगेटिव टू पॉजिटिव इसकी डायरेक्शन होगी। तो इसकी डायरेक्शन अगर अपने बात करें तो इस डायरेक्शन में हो जाएगा, P1 इसका डाइपोल मोमेंट हो गया, ठीक है। अब बिल्कुल सेम ही यहाँ पे है, सी और ओ, एक डाइपोल ये वाला बन रहा है, तो इसकी डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव होगी, यानी ये वाली होगी, तो इसकी डायरेक्शन ये वाली होगी और P1 ये होगी, क्योंकि दोनों सेम है मॉलिक्यूल। तो मतलब इसका एक डाइपोल मोमेंट तो इधर हो गया और एक डाइपोल मोमेंट इधर हो गया, तो टोटल क्या हो गया, जीरो हो गया आपके पास डाइपोल मोमेंट। अब देखो जब आप इसको एक्सटर्नल फील्ड में क्या कर देते हो, रख देते हो, तो ये थोड़ा सा ओ या सी है या ये वाला ओ है, अगर मान लो सी थोड़ा सा हिल गया, इसकी तरफ चला गया, तो अब ये वाली डिस्टेंस चेंज हो जाएगी इधर वाले सी और ओ के बीच, और इधर वाले के बीच भी चेंज हो जाएगी। मान लो ये क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी और इधर वाली डिस्टेंस बढ़ जाएगी। तो अब इसमें नेट डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ बन जाता है। तो आपको तो इतना ही याद रखना है कि जब भी पोलर और नॉन पोलर डाईइलेक्ट्रिक को अपने क्या करते हैं, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं, तो उसके जो एटम्स हैं या मॉलिक्यूल्स हैं वो रीअरेंज हो जाते हैं, जिससे उसमें क्या हो जाता है, नेट डाइपोल मोमेंट इंड्यूस हो जाता है। नेट डाइपोल मोमेंट क्या हो जाता है, इंड्यूस हो जाता है हर एक मॉलिक्यूल का भी और सारे मटेरियल का भी। तो अपने इसको क्या बोल देते हैं, इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट। तो ये चीज आपको समझ आ गई। तो दो चीजें सेम आ रही हैं पोलर और नॉन पोलर में। एक तो जब आप एक्सटर्नल फील्ड लगा देते हो तो इसमें net electric dipole moment induce हो जाता है, और दूसरी चीज कि जब आप एक्सटर्नल फील्ड नहीं लगाते हो तो उससे पहले सारे मटेरियल का डाइइलेक्ट्रिक, सॉरी, इलेक्ट्रिक डाइपोल जो होता है वो क्या होता है आपके पास, जीरो होता है। फर्क क्या है? फर्क एक है दोनों में कि एक में तो क्या होता है कि जो मॉलिक्यूल है उसका वो एक इलेक्ट्रिक डाइपोल की तरह बिहेव करता है, और दूसरे में जो मॉलिक्यूल होता है एक सिंगल मॉलिक्यूल वो क्या होता है, इलेक्ट्रिक डाइपोल की तरह बिहेव नहीं करता है। इतना फर्क है बस, ठीक है ना। तो ये इसमें क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखो आपके पास पोलर और नॉन पोलर डाईइलेक्ट्रिक हो गए कंप्लीट। अब बात आती है यहाँ पर POLARIZATION की, ठीक है, POLARIZATION वाला टॉपिक, तो इसको अच्छे तरीके से समझना है आपने। एक चीज मैं यहाँ पर आपको और बता दूं बच्चों, थोड़ी सी बात है कि किसी भी चीज को छोटा नहीं समझना चाहिए, ठीक है। छोटी से छोटी चीज भी आपको किस काम आ जाए ये आपको कभी नहीं पता लग सकता। अब मैं आपको खुद का एग्जाम्पल देता हूं, मैंने आपको कभी नहीं बताया कि पिछली जो, आपको पता है राजस्थान में रीट भर्ती की परीक्षा होती है, तो पिछली रीट में जो मेरे नंबर हैं वो नंबर पता है कितने हैं, मेरे हैं तिहत्तर पॉइंट बयालीस, और जो कट ऑफ गई है वो तिहत्तर पॉइंट इक्यावन, यानी पॉइंट जीरो नौ का डिफरेंस है। अगर मैं पेपर में एक क्वेश्चन और सही कराता तो गवर्नमेंट टीचर बन जाता, ठीक है, आज गवर्नमेंट टीचर लगा हुआ होता। तो देखो एक क्वेश्चन अगर मैं कोई भी मेरा टॉपिक क्या हो गया, क-, कमजोर रह गया, जिससे मेरा क्वेश्चन गलत हो गए, अगर एक क्वेश्चन ही सही हो जाता तो क्या हो जाता, दशा चेंज होती। तो वही चीज है कि किसी चीज को छोटा मत समझो, जो चीज आप पढ़ रहे हो उसको इक्वली करके पढ़ो।
ठीक है ना। पेपर के लिए से राजस्थान बोर्ड में हो सकता है कि उसकी वैल्यू किसी के, किसी चैप्टर में 2 नंबर का ही है, किसी का 5 नंबर का है। कंपटीशन में सब चीज एक बराबर होती है, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, आपको तो अपने फ्यूचर के हिसाब से पढ़ना चाहिए, ना कि ओनली बोर्ड के हिसाब से। तो अब POLARIZATION देखो क्या होता है कि in dielectric materials in the presence of external electric field, external electric field की प्रेजेंस में to acquire a net dipole moment, यानी कि ये क्या करते हैं, जब भी अपने डाईइलेक्ट्रिक, चाहे तो, चाहे तो आपके पोलर और चाहे नॉन पोलर डाईइलेक्ट्रिक हो, जब उन पर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अपने लगा देते हैं तो उसमें क्या हो जाता है, एक नेट डाइपोल मोमेंट क्या हो जाता है, इंड्यूस हो जाता है। इनका नेट डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ आ जाता है, एक्वायर मतलब प्राप्त कर लेते हैं वो डाइपोल मोमेंट, कुछ ना कुछ वैल्यू आ जाती है। इस घटना को अपने इस इंसिडेंट को बोल देते हैं POLARIZATION, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, इसमें छोटी-छोटी डेफिनेशंस हैं। POLARIZATION आप कैसे नहीं भी डिटेल में है, सारा टॉपिक इतना डिटेल में नहीं है, आगे बीएससी में आता है पूरा डिटेल में, तो ये यहाँ पर ओनली डेफिनेशंस हैं। तो जो जो डेफिनेशंस आपको चैप्टर में दी हुई हैं वो अपने समझते हैं। नेक्स्ट जो डेफिनेशन दी हुई है वो आपको दी हुई है कि लीनियर आइसोट्रोपिक डाई इलेक्ट्रिक्स। ये क्या होते हैं लीनियर आइसोट्रोपिक? तो the materials in which the dipole moment is proportional to the external electric field is along the field and is along the field are called linear isotropic dielectrics. अब इसका मतलब क्या है वो देखो, आपको पता है कि भी जब भी अपने डाईइलेक्ट्रिक जो मटेरियल होता है, चाहे पोलर है चाहे नॉन पोलर है, उस पर एक्सटर्नल फील्ड लगाते हैं तो उसमें डाइपोल मोमेंट इंड्यूस हो जाता है। तो एक ऐसा मटेरियल जिसमें क्या हो कि जो इंड्यूस डाइपोल है, यानी पी वेक्टर आप डाइपोल मोमेंट लिखते हो, ये स्मॉल पी होता है, ये क्या हो जब आपके पास इस ई वेक्टर के प्रोपोर्शनल आ जाए, मतलब जो एक्सटर्नल फील्ड लगा रखा है उसके प्रोपोर्शनल, मतलब जैसे जैसे आप एक्सटर्नल फील्ड की इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को इंक्रीज करो, जो आपका डाइपोल मोमेंट है वो भी मटेरियल का इंक्रीज हो, तो उस टाइप के मटेरियल को अपने बोल देते हैं लीनियर आइसोट्रोपिक डाई इलेक्ट्रिक्स। और दूसरी चीज ये है कि जो इसमें डाई इलेक्ट्रिक, सॉरी, जो इसमें डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होती है, ये सेम होती है, जैसे आपने ऊपर देखा ये वाला। तो ये एक यहाँ पे क्या है, लीनियर आइसोट्रोपिक डाईइलेक्ट्रिक का एग्जांपल है। इसमें पी वेक्टर की डायरेक्शन कौन सी है, ये हर एक जो आप हर एक एटम की बात करते हो, हर एक एटम इस साइड है और ई वेक्टर की डायरेक्शन भी ये है, तो पी और ई की डायरेक्शन सेम है। दूसरी चीज क्या हो कि जैसे जैसे आप पी को बढ़ाओ वैसे वैसे इसमें ई इंक्रीज हो, तो उसको अपने बोल देते हैं लीनियर आइसोट्रोपिक डाईइलेक्ट्रिक्स। समझ आ गया दोनों चीजें कि P vector proportional to E vector और दोनों की डायरेक्शन भी क्या हो, सेम हो। अब चीज आती है POLARIZATION VECTOR। ये क्वेश्चन पेपर में शायद एक बार आया हुआ है जहां तक मुझे याद आ रहा है। तो ये क्या चीज होती है POLARIZATION VECTOR? तो आपको वही मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि आपने क्या किया, कुछ मटेरियल लिया, कोई भी डाईइलेक्ट्रिक मटेरियल ले लिया, उसको एक्सटर्नल फील्ड में रख दिया। तो एक्सटर्नल फील्ड में रखने से क्या होगा, दोबारा रिपीट करो, क्या होगा, क्या होगा? जब उनको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखेंगे तो उसमें इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट आ जाएगा, डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ आएगा। तो अब अगर उस डाइपोल मोमेंट को, इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट को जो मटेरियल आपने लिया हुआ है उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दें, भी जितना कितना वॉल्यूम लिया हुआ है आपने उससे अगर उसको डिवाइड कर दें तो वो क्या आ जाएगा अपने पास, जो नई क्वांटिटी आएगी उसको अपने बोल देते हैं POLARIZATION VECTOR। तो आप ऐसे कह सकते हो कि induced dipole moment per unit volume is called POLARIZATION VECTOR। कि in the presence of external electric field induced dipole moment per unit volume of a substance is called POLARIZATION VECTOR and it is denoted by P vector. अब आप में से कई बच्चे सोचेंगे कि सर जो डाइपोल मोमेंट होता है उसको तो भी पी से ही लिखते हैं, लेकिन बच्चों वो स्मॉल पी होता है, अपने कैपिटल पी यूज कर लेते हैं लेकिन एक्चुअल में वो स्मॉल पी होता है, तो उसको स्मॉल पी से लिखते हैं। और जो POLARIZATION VECTOR है इसको क्या लिखते हैं, कैपिटल पी से। अब स्मॉल पी और कैपिटल पी में डिफरेंस अगर आपको मैं समझाऊं तो यहाँ देखो खाली जगह पे समझते हैं अपने इसको कि आपके पास आपने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया कोई ना कोई, किसी भी आपने चीज की अमाउंट ले ली, मान लो उसका वॉल्यूम ले लिया आपने तीन मीटर क्यूब, तीन मीटर क्यूब उसका वॉल्यूम ले लिया आपने, कोई भी डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है उसका वॉल्यूम आपने इतना ले लिया तीन मीटर क्यूब। अब आपने उस पर क्या कर दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, तो उसमें डाइपोल मोमेंट इंड्यूस होगा, पी वेक्टर की कुछ ना कुछ वैल्यू आ जाएगी। तो ये पी वेक्टर मान लो आपके पास आ गया पंद्रह कुलाम इंटू मीटर, क्या आ गया पंद्रह, फिफ्टीन कुलाम इंटू मीटर, इसमें क्या आ गया डाइपोल मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी। तो अब अगर अपने क्या कर दें, इस पी वेक्टर को इस किससे डिवाइड कर दें, इस वी से डिवाइड कर दें, मतलब पंद्रह को आप तीन से डिवाइड कर दो तो क्या आ जाएगा आपके पास पांच आ जाएगा। तो ये वाला जो पांच है, इस पांच को अपने क्या बोल देते हैं, कैपिटल पी वेक्टर यानी POLARIZATION VECTOR। मतलब पर यूनिट वॉल्यूम में कितना डाइपोल मोमेंट इंड्यूस हुआ है, उस डाइपोल मोमेंट की वैल्यू को ही अपने क्या बोल देते हैं, जो, अ, POLARIZATION VECTOR। तो ये आपकी बुक में क्या है कि ओनली डेफिनेशन इसकी दी हुई है, ये वाला फॉर्मूला नहीं दिया हुआ, तो ये मैंने खुद लिखवाया, इसको लिख लेना, इससे ज़्यादा समझ आएगा आपको। अब नेक्स्ट एक चीज़ यहाँ पे और दी हुई है क्या कि अगर अपने आइसो लीनियर आइसोट्रॉपिक मटेरियल लें तो उसमें क्या होता है, P vector proportional to E vector होता है, कैपिटल पी वेक्टर। यानी आपको पता है कि जो लीनियर आइसोट्रॉपिक मटेरियल ऊपर आपने पढ़ा था कि उसमें क्या होता है कि जो इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट है वो क्या हो जाता है, जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके प्रोपोर्शनल होता है। Induced dipole moment electric field के क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है। तो अब आपको पता है कि ये वाला कैपिटल पी वेक्टर ये भी इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट है, लेकिन है ये यूनिट वॉल्यूम का, किसका है ये यूनिट वॉल्यूम का, तो है तो ये क्या इंड्यूस्ड डाइपोल मोमेंट ही, और वो क्या होता है इस ई वेक्टर के प्रोपोर्शनल, तो जो POLARIZATION VECTOR वो ई वेक्टर के प्रोपोर्शनल होगा आइसोट्रोपिक मटेरियल के लिए। तो अगर मैं यहाँ पे इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटा के इक्वल लगाता हूं तो यहाँ एक कांस्टेंट आ जाता है। और इस कांस्टेंट को देखो, वैसे तो अपने जो सामान्य भाषा होती है, पहले तो इसको लिखने का तरीका देख लो आप। आपको क्या करना है, ऐसे इंटीग्रेशन का सिंबल लगाना और एक लाइन इसमें सीधी लगा देनी है ऐसे, मतलब ऐसे टेढ़ा इंटीग्रेशन का सिंबल और उसमें एक लाइन आपको सीधी लगा देनी है। अब इसको बोल देते हैं, देखो हिंदी में तो इसको काई कहते हैं, ठीक है, हिंदी में क्या बोलते हैं काई, और इंग्लिश में सी एच आई लिखा होता है। वैसे तो इसका हिंदी अगर निकाले तो काई बनेगा, लेकिन चाई भी कह देते हैं इसे कई जाने, तो आपको काई पढ़ना है, इसे सही उच्चारण इसका काई है, ठीक है। काई जैसे आपने सिग्मा पढ़ा है, एप्सिलॉन पढ़ा है, वैसे ही ऐसे ही सिंबल है ये एक chi. Chi E is a constant, ये एक कांस्टेंट है, इसको अपने क्या बोल देते हैं, it is called electric susceptibility of dielectric. जो आपने डाइइलेक्ट्रिक लिया है उसकी इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी कह देते हैं। और ये अपने को बताता है कि जो आपका डाइइलेक्ट्रिक है उसमें कितना डाइपोल मोमेंट इंड्यूस्ड होता है, ठीक है, उस चीज को मेजर करता है ये। मतलब किसी की इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी ज्यादा है तो मतलब आप उसको ये कह सकते हो कि उसमें जितना ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएंगे उतना ही ज्यादा डाइपोल मोमेंट इंड्यूस होगा। तो इसको इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी बोलते हैं और ये डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। अब आपने क्या करना है, इसकी डायमेंशन निकाल के देखनी है। आपको पता है जो कैपिटल पी है ये POLARIZATION VECTOR है और इसकी जो वैल्यू होती है वो स्मॉल पी वेक्टर और अपॉन में क्या होती है, ई वेक्टर होती है। स्मॉल पी वेक्टर और अपॉन में वी होता है। तो स्मॉल पी की आपने यूनिट पढ़ी हुई है, कुलाम इंटू क्या होती है, मीटर ही होती है। अब वी आपने पढ़ा हुआ है, मीटर क्यूब होती है। तो यहाँ से इस पी वेक्टर की डायमेंशन निकालना और ई वेक्टर की डायमेंशन आपको पता है, इन दोनों को भाग देना, क्योंकि काई ई की वैल्यू निकालोगे तो P vector upon E vector आएगा, तो आपके पास सारी जो डायमेंशन आएगी जीरो आएगी, मतलब M zero L zero T zero सब कुछ जीरो आ जाएगा। तो ये एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है। और दूसरी चीज़ मैंने यहाँ पे नोट लिखा हुआ है कि जो डायग्राम बचे हुए डायग्राम है, जो मान लो ये वाले डायग्राम आपके पास है, ये सर्कल वाले, ये सारे आपको बुक से बनाने हैं, नोट्स में बना लेना आप, मैंने बनाए नहीं हुए क्योंकि टाइम ज़्यादा लग रहा था उसमें, ठीक है, तो आपको सेम ही बनाने हैं ये वाले डायग्राम। तो ये थे बच्चों आपके आज के टॉपिक। इसमें देखो आपको क्या करना है कि जो टॉपिक है इसमें डेफिनेशंस ज़्यादा हैं, तो डेफिनेशंस लिख के याद होती हैं, तो इनको लिख लिख के आपने याद करना है, ठीक है। और ज़्यादा सीरियस नहीं लेना इस टॉपिक को। अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। लास्ट में इस चैप्टर के एक वीडियो और बना दूंगा जिसमें आपकी प्रॉब्लम्स discuss कर लेंगे। और बाकी आपको अच्छे तरीके से चैप्टर करना है। जो आपका चैप्टर का नाम है ना ELECTRIC CAPACITANCE, वो चैप्टर अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ, ठीक है ना। ELECTRIC CAPACITANCE ओरिजिनल चैप्टर आपका नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट होगा। ये अभी क्या है, डेफिनेशन और इंट्रोडक्शन वगैरह ही चल रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day बच्चों।